आमतर पर लोग सुच जल के लिए मिनरल वाटर का पानी पीना बेहत पसंद करते हैं ताके खुद को हेल्दी और स्वास्त रख सकी किसी दरा की कोई समस्या ना हो या आप अकसर बाहर घूमते समय सबसे पहले शुद पानी समझ का मिनरल बोटल को खरीते हैं लेकिन आपको बता दे कि आप मिनरल वाटर को जितना सुद समझते हैं उतना शुद नहीं होता क्योंकि उसमें पहले से ही कई वाइरस मौजुद होते हैं जिसे आप शायद अभी तक अंजान हैं लेकिन आपके जानकारी के लिए बता दे कि ओफिस या घर हो हम पानी को वाटर प्यूरिफाई से साफ करके उसका सेवन तो करते हैं लेकिन हम यह सोचते हैं कि अगर हम वाटर प्यूरिफाई का सुथ पानी पीते हैं तो हम गलत सोचते हैं आपको बता दे कि जाएद दर फ्रिज में रखी बोतली प्लास्टिक की होती हैं जिससे आप पानी का सेवन बड़े ही चाव से करते हैं हाला कि प्लाष्टिक के बोतल में कहीं ज़्यादा वेक्टीरिया मौजुद होते हैं जो आपको गंभी रूप से बिमार कर सकते हैं साथ ही आपको पेट से सम्मरित कई गंभी बिमारिया हो सकती है वहीं आपको बता दे कि एक सोत का नुसार इस बात का खुलासा हुआ कि बोतल पर जो जमा जर्म साथ परश्रीसत ऐसे होते हैं जिससे आप गंभी रूप से बिमार हो सकते हैं हाला कि आप हमेश अपने बोतल को मुँ लगा कर पानी पीते हैं आपको बता दे कि ऐसा हम सडकों पर या फिर पार्कों में घूमते हुए करते हैं जिसके कारण यानि मुह लगाने से लार खुली हवा में मौजूद जर्म्स के संपर्क में आ जाता है जिससे कारण आपके बोतल के आस पास कई परकार के जर्म से खटे होने सुरू हो जाते हैं जिससे आप अजान रहते हैं जिससे कारण आपको पेट से समद बिमारिया दीरे दीरे होने शुरू हो जाती है इसलिए बैतर होगा आप बोटल खरीटते समय बोटल की प्लास्टिक की जाँच अच्छी प्रकार से कर ले साथ ही आप एक बोटल कि इस्तमाल के बाद उसे गर्म पाने से ही धोई ऐसा करने से वेक्टीरिया खत्म हो जाते हैं साथ ही आप कई बिमारियों से बचे रहते हैं साथ ही आप कई पेट समद्धित कई बिमारिया नहीं होती कुरन हालडेक्स से लानिकी रिपोर